Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों, Iran और Israel के रिलेटेड बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। सबको मालूम है Israel और Iran के बीच में वॉर चल रही है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर ना हाई पॉसिबिलिटीज है कि Israel Iran के nuclear facilities पर टारगेट कर सकता है। अगर ऐसा हुआ ना, एक बार Israel ने Iran पर अटैक कर दिया, इसके बाद Iran चुप नहीं बैठेगा। Iran Israel पर एक भारी अटैक कर सकता है इसके जवाब में। और Iran ने ना ये भी कहा कि अगर Israel हम पर अटैक करता है तो हम Israel पर ऐसे वेपन से अटैक करेंगे जो आज तक कभी डिप्लॉय नहीं किया गया है। यानी कि Iran के पास ना एक ऐसा सीक्रेट वेपन है जो Israel को भारी चोट पहुंचा सकता है। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा टेंशन भरी बात है गाइस MiddleEast में। और अभी के लिए ज़्यादातर Israel ग्लोबली दबाव में है। हमको अलग अलग तरफ से अलग अलग स्टेटमेंट्स देखने को मिल रही है। एक तरफ वही हमेशा की तरह ना वेस्टर्न कंट्रीज ने Iran को क्रिटिसाइज किया, तो दूसरी तरफ China और Russia ने Israel को क्रिटिसाइज किया। लेकिन हमें ना अरब वर्ल्ड खामोश नजर आता है, यानी कि अरब कंट्रीज ने Iran या Israel किसी के फेवर में बात नहीं किया है। यहाँ बहुत हद तक अरब कंट्रीज न्यूट्रल थे, बस यही कहा कि जी दोनों तरफ से अटैक रुकने चाहिए वरना MiddleEast वॉर में जल जाएगा। ऑफकोर्स ये लोग अपनी इकोनॉमी को बचाने के लिए ये सब हरकतें कर रहे हैं। Iran के अटैक के बाद ना Israel ने United Nation Security Council UNSC में एक अर्जेंट बैठक बुलाया था। Israel ने पूरी कोशिश की कि Iran को ना जितना हो सके आइसोलेट किया जाए। वेल, China और Russia ने ऐसा होने नहीं दिया, Iran के फेवर में यहाँ बात की, लेकिन ज़्यादातर यूएन के मेंबर्स का एक ही संदेश था कि Israel को तनाव को कम करना चाहिए। USA ने कहा कि हमारा टारगेट तनाव को कम करना है और फिर मुद्दे को हल करने की दिशा में आगे बढ़ना है। यानी कि USA Israel के रिटेलिएट वाले जवाबी कार्रवाई के खिलाफ है। और Russia China ने भी आर्ग्यू किया है कि Israel MiddleEast में तनाव को बढ़ाने के बजाय तनाव को कम करे और इसको और बढ़ाने से अपने आप को रोके। तो गाइस रेड लाइन सेट हो चुकी है, कोई भी नहीं चाहता कि Israel यहाँ जवाबी कार्रवाई करे। अगर मैं न्यूट्रल होकर बोलूँ तो यहाँ वॉर पहले ना Israel ने ही शुरुआत की थी सीरिया में Iran की एम्बेसी पर अटैक कर कर, जो कि क्लियर इंटरनेशनल लॉ का वायलेशन है। Western countries, Arab countries, Russia, China, India, कोई भी नहीं चाहता कि Israel यहाँ Iran पर रिटेलिएट अटैक करे। हाँ अगेन अगर Israel ये रिटेलिएट अटैक करना चाहता है तो वो अकेला ही करेगा, क्योंकि वॉशिंगटन ने क्लियर कट वार्निंग दे दी है Israel को कि Israel अगर आप दोबारा Iran पर अटैक करते हैं तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका आपको सपोर्ट नहीं करेगा, ना ही Israel के डिफेंस में आएगा। सीधा सीधा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने यहाँ पर हाथ खड़े कर दिए हैं। देखो USA के ये वाले स्टेप से ना सेंस बनता है।
क्योंकि आप ही देखो, एक तरफ USA को अपने अमेरिकन बेसेस चलाने की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा सोल्जर्स और वेपन्स, बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगते हैं। फिर USA यूक्रेन को भी मदद कर रहा है Russia के खिलाफ, फिर USA Israel को भी मदद कर रहा है करंटली गाजा में, फिर USA पर China ताइवान का इशू है, यहाँ USA Israel को billions of dollars and weapons भी प्रोवाइड कर रहा है। अगर ऐसे केस में एक और वॉर फ्रंट ओपन हो जाता है, वो भी Iran जैसे देश के साथ जिसके प्रॉक्सीज पूरे MiddleEast को डोमिनेट करते हैं, साथ ही Iran को Russia China जैसे देशों का सपोर्ट भी है, तो USA इसको झेल नहीं पाएगा। Israel यहाँ पर USA को जबरदस्ती इस वॉर में ना ठकल रहा है कि आप आओ हमारे साथ। लेकिन क्या Israel ग्लोबल सजेशंस को नज़रअंदाज कर कर अकेला Iran पर ना हमला कर सकता है? Iran को ये उम्मीद है कि ऐसा ना हो, क्योंकि देखो Iran के एम्बेसडर ने यूएनएससी में ये कहा कि ऑपरेशंस को लड़ने से या एक्सेलेरेट करने से रोका जाए, क्योंकि पहले Israel ने ही Iran पर अटैक किया था, उसके बाद Iran ने फिर Israel पर रिटेलिएट अटैक किया है। लेकिन Israel ये नहीं मान रहा है। Israel के एम्बेसडर ने यूएनएससी में ये कहा कि Iran ने एक रेड लाइन को पार किया है, इसलिए Israel के पास बदला लेने का पूरा अधिकार है। वो आगे भी कहते हैं कि आप सब गलत है, यानी जितने भी यूएन में है वो गलत है, ये हमला हर रेड लाइन को पार कर चुका है और Israel को बदला लेने का कानूनी अधिकार है। फिर एट द एंड ये आगे कहते हैं कि हम शेर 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 है, शेर की कौम है हम।
You are wrong. This attack crossed every red line, and Israel reserves the legal right to retaliate. We are not a frog in boiling water. We are a nation of lions.
It was precise and only targeted military objectives and carried out carefully to minimize the potential for escalation and prevent civilian harm.
ना जाने गाइस इनको <laughs> मतलब पता नहीं क्या हो गया, ये अपने आप को शेर शेर कह रहे हैं, मतलब आ, कहने का अंदाज़ा है ये। अगर आप देखोगे एक एम्बेसी, एक राजदूत को मानना क्या वो रेड लाइन नहीं होता? Israel और Israel के एम्बेसडर के हिसाब से जो हर चीज़ ये करते हैं वो सही है, जो चीज़ इनका अपोजिशन पार्टी करता है वो सब गलत है। यानी Israel के हिसाब से ना USA, Arab world, Russia, China सब जो Israel को समझा रहे हैं कि आप Iran पर रिटेलिएट अटैक मत करो, सब गलत है और Israel ही सही है। देखो ऐसा काम नहीं चलता, सियासत में आपको थोड़ा सा ना कभी कभी बेंड होना पड़ता है, प्लस माइनस होते रहता है। अगर आप मुझसे पूछोगे कि ठीक है जी अब समझ आ चुका है कि Israel किसी की बात नहीं सुन रहा है, लेकिन क्या सच में Israel अकेला बिना USA यूके की मदद लिए Iran पर अटैक कर सकता है? तो देखिए Israel मोस्ट प्रोबेबली ये अकेला Iran पर अटैक कर सकता है। पास्ट में Israel ने Iran के अंदर उनके न्यूक्लियर प्रोग्राम को कमज़ोर करने के लिए ऐसे ऑपरेशंस किए हैं जैसे साइबर हमले और ईरानियन साइंटिस्ट की हत्या, लेकिन वो हमले अलग थे क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज ने Israel की मदद की थी और ये एक शैडो वॉर था, समझने के लिए इनडायरेक्ट वॉर था। तो Israel उठकर कह सकता था कि आपको गलतफहमी हुई है, ये हमने अटैक बिल्कुल भी नहीं किया है, लेकिन एक ओपन मिलिट्री वॉर और अटैक ये एक अलग खेल है। ये एक ऐसा सिनेरियो है जिस पर Israel ने अक्सर तैयारी तो की है। पिछले साल जून में उन्होंने इसको लेकर मिलिट्री ड्रिल किया था, फोकस Iran पर था कि Iran के खिलाफ कैसे एक स्ट्रॉन्ग बैटलफील्ड बनाया जाए, लेकिन यहाँ पर ना टाइमिंग मैटर करती है। Israel आज के टाइम दो फ्रंट वॉर लड़ रहा है, ऊपर हिजबुल्लाह है, नीचे हमास है, और ये केस में Israel अकेला डायरेक्ट एक ओपन वॉर लड़ना चाहता है, वो भी Iran के साथ। अब आप पूछोगे कि क्या Israel इस वॉर के लिए रेडी है? देखो, ऐसे सिचुएशन में ना कुछ कंडीशंस मैटर करती है। वॉर को एफोर्ड करने के लिए आपकी इकोनॉमी अच्छी होनी चाहिए, दूसरा आपके एलाइस आपके पार्टनर्स का सपोर्ट होना चाहिए, तीसरा आपकी मिलिट्री स्ट्रांग होना चाहिए, फोर्थ डोमेस्टिक सपोर्ट यानी कि आपके देश की जनता का सपोर्ट होना चाहिए आपको। नेतन्याहू कंप्लीटली इन सब में ना हार चुके हैं। आज के टाइम ना Israel की इकोनॉमी अच्छी नहीं है, इनकी इकोनॉमी श्रिंक हो चुकी है, गिरते जा रही है, फॉरेन रिजर्व भी गिर चुके हैं। जैसे कि मैंने कहा कि Israel के अलाइस नेतन्याहू को सपोर्ट नहीं करने वाले हैं, भले ही Israel की मिलिट्री एडवांस हो Iran के कंपैरिजन में, लेकिन Iran के पास ना ज़्यादा नंबर ऑफ सोल्जर्स है और Iran मिसाइल्स को बनाने में एडवांस है। लगातार सालों से Iran जो है मिसाइल्स को डेवलप कर रहा है, तो उनके पास बहुत अच्छे से आइडियाज होंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ना, Iran के पास प्रॉक्सी वॉर करने की कैपेबिलिटीज है। Iran Israel को तीन फ्रंट पर अटैक कर सकता है। प्लस अगर समंदर के जरिए Israel अटैक करता है तो Iran की नेवी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, वो देख लेगी। फोर्थ, डोमेस्टिक सपोर्ट। Iran में ईरानियंस Iran के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनी को जोरों शोरों से फुल सपोर्ट दे रहे हैं। ईरानियंस अपनी गवर्नमेंट को सपोर्ट शो कर रहे हैं। वेरास नेतन्याहू के केस में हमें कुछ ऐसा देखने को नहीं मिलता है। Israel में लोग और अपोजिशन नेतन्याहू को इजरायली प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट से हटाना चाहते हैं। आज के टाइम नेतन्याहू के खिलाफ Israel में लगातार इजरायली दिन बर दिन प्रोटेस्ट करते जा रहे हैं। और Iran ने भी एक मसाला वाला स्टेटमेंट दे दिया है। Iran ने कहा कि वो किसी भी अटैक के लिए तैयार है। और आयतुल्लाह अली खामेनी के द्वारा पोस्ट की गई ये मैसेज को देखो, ये ट्विटर हैंडल है जो एक्स बन चुका है। यहाँ पर ईरानियन ड्रोन अल-अक्सा मस्जिद के ऊपर से जा रही है और आयतुल्लाह का कैप्शन देखो, जेरूशलम जल्द मुस्लिम्स के हाथों में होगा। तो Israel के खिलाफ लड़ना एक पॉपुलर पॉलिसी है Iran में। तो ये कुछ अपडेट्स थी गाइस जो मैंने आप तक लाया है। अगर आपको वीडियो अच्छी दिखी तो लिखिएगा नीचे कमेंट सेक्शन में, मैं उन्हें हार्ट दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always say God bless you all.